अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम स्टडी करते हैं combination of resistors in series and combination of resistors in parallel circuits. अगर हम series circuit में देखें, हमारे पास ये कोई resistor R one, R two, R three, इसको हम बैटरी के इतने पोटेंशियल के साथ हम series में जोड़ देते हैं। Current इधर फ्लो करेगा from the positive terminal of the battery towards the negative terminal, ये Current की डायरेक्शन है। अब series combination में क्या होता है कि in series combination of resistors current remains same throughout the all components. तमाम कंपोनेंट्स में से जो Current होगा वो हमेशा सेम होता है। पोटेंशियल डिवाइड होती है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है is different across each component. अगर हम कहते हैं बैटरी का पोटेंशियल V है, इस रेजिस्टर में जो voltage drop है V1, यहाँ पे जो potential drop है V2, यहाँ पे जो potential drop है वो V3। तो हम लिख सकते हैं कि potential of the battery V is equal to V one plus V two plus V three. अगर मैं इन तीनों Resistors की जगह ये एक ही रेजिस्टर लगा देता हूँ, this is called equivalent resistor. Equivalent resistor R E, इससे गुजरने वाला ये टोटल Current क्या होगा आई, ये क्या है वी। तो मैं Equivalent रेजिस्टर के लिए क्या लगा देता हूँ, V is equal to I into R E, यहाँ पे I into R E. इस कंपोनेंट के अक्रॉस जो voltage drop है इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक I R one, यहाँ से यहाँ तक potential drop जो है वो I R to, और यहाँ से यहाँ तक जो potential drop है वो I R three. तो ये आ जाएगा I R one plus V two आ जाएगा I R two plus V three आ जाएगा I R three. आई को हम कॉमन ले लें, I R E is equal to I R one plus R two plus R three. I के साथ आई कैंसिल हो जाएगा, तो टोटल जो equivalent resistance of the circuit है वो ये है। Series में हम जितने Resistors को बढ़ाते जाएंगे उसकी Equivalent रेजिस्टर रेजिस्टेंस इंक्रीज़ करती जाएगी और उसकी वजह से जो Current होगा वो डिक्रीज़ करता जाएगा अगर हम रेजिस्टेंस को बढ़ाते जाएंगे, वरना तमाम कंपोनेंट्स में से जो Current होता है वो सेम गुजरता है। यहाँ से यहाँ तक हमारे पास अगर मैं voltage drop को देखूँ V one I V one is equal to I one R one, यहाँ से यहाँ तक जो voltage drop है वो V two is equal to I R two, यहाँ से यहाँ तक I R three, ये पोटेंशियल डिफरेंस है। अगर मैं power dissipation की बात करूँ तो इस कंपोनेंट के अक्रॉस power dissipation क्या होगी, I I square R one. इस कंपोनेंट के अक्रॉस power dissipation क्या होगी, I square I square R two. इस कंपोनेंट के अक्रॉस power dissipation होगी आई स्क्वेयर आर थ्री। जो total power supplied by the battery है, जो बैटरी पावर सप्लाई करती है वो किसके इक्वल है, power is equal to V I. हम total voltage of the potential of the battery multiplied by total current supplied by the battery. यहाँ से हम बैटरी की टोटल पावर देखते हैं और वो total power that must be equal to power supplied across this component plus power supplied across this component plus power supplied across this component. हम किसी भी एमसीक्यू को इस तरीके का अगर हम कोई न्यूमेरिकल ले लें तो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर मैं कहता हूं कि हमारे पास ये रजिस्टर है हमारे पास टू ओम का, ये रजिस्टर है थ्री ओम का, या इसको कह देते हैं ये है हमारे पास फोर ओम का, और ये कोई रजिस्टर है सिक्स ओम का, तो टोटल Equivalent रेजिस्टेंस क्या आ जाएगी, two plus four plus six is equal to twelve ohm की Equivalent रेजिस्टेंस। Circuit का टोटल Current क्या आ जाएगा, वोल्टेज हम कहते हैं सपोज जो बैटरी है वो ट्वेंटी फोर वोल्ट की, ट्वेंटी फोर वोल्ट की हम बैटरी यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। Total voltage divided by equivalent resistance is equal to twenty four over twelve is equal to two ampere circuit का टोटल Current है, जो टोटल Current यहाँ बैटरी से जाएगा। इसके अक्रॉस voltage drop कितनी आ जाएगी, I R, आई है हमारे पास टू, are कितना है, आर है हमारे पास टू। इसके अक्रॉस जो potential drop होगा वो आ जाएगा फोर वोल्ट। इसके अक्रॉस potential drop कितना आ जाएगा, ये V two is equal to I R two, R हमारे पास कितना है, आर है हमारे पास फोर, तो we one आ गया I R one is equal to two multiplied by two is equal to four volts.
We to आ जाएगा I R two, current two है, resistance four is equal to eight volt. I three है हमारे पास two multiplied by six is equal to twelve volt. अब बैट देखें बैटरी ट्वेंटी फोर की अप्लाई करें, फोर वोल्ट यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है, जो एट वोल्ट है वो यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है और ट्वेल्व वोल्ट यहाँ पे ड्रॉप हो रहा है। <coughs> अगर हम टोटल को जमा करें, हम टोटल को एडअप करें तो टोटल हमारे पास जो पोटेंशियल है वो वही ट्वेंटी फोर। यहाँ से ट्वेंटी, ये वाला टर्मिनल कहाँ पे है, ये वाला टर्मिनल है ट्वेंटी फोर पे, फोर इसमें ड्रॉप हुआ, ये वाला टर्मिनल पहुँचा प्लस ट्वेंटी पे, एट वोल्ट इधर ड्रॉप हुआ इसमें, ये वाला टर्मिनल पहुँचा प्लस ट्वेल्व में, ट्वेल्व इधर ड्रॉप हुआ, ये वाला टर्मिनल कहाँ पे पहुँचा ज़ीरो वोल्ट पे, और ये ज़ीरो देखें, ये ज़ीरो यहाँ से ये कनेक्टेड है, ये ज़ीरो वोल्ट है। अगर हम पावर को सॉल्व करें, पावर के लिए भी हम इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। Total power supplied by the battery किसके इक्वल है, ट्वेंटी फोर वोल्ट की बैटरी है, टू एम्पेयर टोटल Current है, फोर्टी एट वाट पावर वो बैटरी सप्लाई करें। अगर मैं इस कंपोनेंट के अक्रॉस पावर देखूं तो P one is equal to I square into R R one, I है टू, टू का square four multiplied by resistance two is equal to eight watt इधर ड्रॉप होगा। अगर मैं इस कंपोनेंट के अक्रॉस देखूं, I square R two, two का स्क्वायर are to है फोर, सिक्सटीन वाट इधर ड्रॉप होगा। अगर मैं इसके अक्रॉस power dissipation देखूं, I square R three is equal to two का स्क्वायर are three है हमारे पास सिक्स, ट्वेंटी फोर वाट यहाँ पे, twenty four plus sixteen plus eight is equal to forty eight. तो बैटरी देखें टोटल जो पावर circuit को सप्लाई कर रही थी वो फोर्टी एट वाट है। एग्जैक्टली उतनी जो पावर है वो एक्सटर्नल circuit में according to the law of conservation of energy, जितनी एनर्जी एक चार्ज को यहाँ पे सप्लाई करते हैं उसी रेट से एनर्जी जो है वो एक्सटर्नल circuit में जाके वो डिसिपेट होती है। अब ये हमारे पास वो series circuit में है। हमने Equivalent रेजिस्टेंस को डिस्कस किया, हमने circuit के टोटल Current को डिस्कस किया, हमने हर कंपोनेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस को स्टडी किया, हमने हर कंपोनेंट के अक्रॉस हमने power dissipation को, power supplied by the battery and power dissipation across each component, हमने इस चीज़ को डिटेल में ये स्टडी किया। अगर मैं Parallel circuit ले लूँ, जो Parallel circuits होते हैं, अब series circuit में क्या है हमारे पास, हम ये लिख सकते हैं कि series circuit में power supplied by the battery is equal to power dissipation across each component, ये है। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, series circuit में हमेशा तमाम कंपोनेंट्स में से अगर Current सेम गुजर रहा है तो आप बड़े एतमाद से कह सकते हैं कि पूरा का पूरा circuit वो series में पड़ा है। अगर Current के लिए कोई दूसरा रास्ता उसको नहीं मिल रहा, अगर Current का एक ही रास्ता है, इसका मतलब है पूरा circuit series में।
अगर हम Parallel combination पे आ जाएं, हमारे पास ये कोई एक कंपोनेंट है, ये हमारे पास थ्री हमने Resistors को पैरेलल में जोड़ दिया। पैरेलल मीन्स कि हमारे पास Current के एक से ज़्यादा रास्ते हैं, हम Current को एक से ज़्यादा रास्ते दे रहे हैं। जब Current की ब्रांचेस ज़्यादा बन जाती हैं, Current अपना जो मैग्नीट्यूड है Current वो डिवाइड हो जाता है। हम कहते हैं कि जिस पॉइंट से Current डिवाइड होता है उसी पॉइंट से circuit पैरेलल शुरू होता है। यहाँ से हम पोटेंशियल डिफरेंस ये वी दे रहे हैं, ये यहाँ से Current फ्लो करेगा, जितना Current यहाँ से आएगा किरचॉफ्स फर्स्ट रूल के मुताबिक Current यहाँ से डिवाइड हो जाएगा। अगर इसको बोलता हूँ कि ये रेजिस्टर आर वन है, ये रेजिस्टर are to है और ये रेजिस्टर कोई आर थ्री है, यहाँ से Current गुजरेगा I one, यहाँ से Current गुजरेगा आई टू और यहाँ से Current गुजरेगा I three. वो Current यहाँ से गुजरता हुआ I one, I two, I three इस पॉइंट पे फिर मिलेगा। फिर हम यहाँ पे किरचॉफ्स फर्स्ट रूल लगा देते हैं कि Current जितना आता है एक पॉइंट पे वो सम हो के वो इकट्ठे आगे निकलता है, या Current जितना यहाँ पे आएगा Current ज़ाया नहीं होगा, आगे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। इधर से जितना आ रहा है वो सम होके टोटल Current वही इस साइड पे आ जाए। अब पोटेंशियल डिफरेंस इसमें क्या होता है Parallel combination में, ये हम स्टडी कर रहे हैं Parallel combination of Resistors, ये उसका Parallel combination है। Parallel combination में पोटेंशियल डिफरेंस रिमेन्स कांस्टेंट, जो Current होता है वो डिवाइड होता है। Current is equal to I one plus I two plus I three. Current की तीन ब्रांचेस बनी। अगर मैं इन तीनों की जगह मैं एक ही रेजिस्टर लगा दूं आर Equivalent, ये पोटेंशियल जो टोटल Current है वो किसके इक्वल आ जाएगा, टोटल Current ओम्स लॉ के मुताबिक total voltage divided by equivalent resistance. जितनी वोल्टेज ये बैटरी की है, फ़र्ज़ करें ये हम कहते हैं कि 24 वोल्ट की है, एग्जैक्टली उतनी पोटेंशियल डिफरेंस। देखें ये पॉइंट भी 24 पे, ये नेगेटिव है तो ये पॉइंट 0 पे जो नेगेटिव टर्मिनल है। अगर 24 का पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे है तो तमाम कंपोनेंट्स के अक्रॉस यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना होगा, 24 का। I one हमारे पास आ जाएगा V over R one, I two आ जाएगा potential over R two, I three आ जाएगा पोटेंशियल ओवर आर थ्री।
इससे गुजरने वाला Current पोटेंशियल डिफरेंस सेम है। Current is equal to voltage potential difference divided by resistance. इस केस में रेजिस्टेंस आर वन है, इसमें आर टू और इसमें आर थ्री। अगर हम वी वन को यहाँ से कॉमन लें, इसके साथ कैंसिल कर दें तो क्या आ जाएगा, R equivalent is equal to, अब ये Parallel combination के लिए रेजिस्टेंस है, तो Parallel combination में क्या होता है, हमेशा रेजिस्टेंस जो Equivalent रेजिस्टेंस होती है वो circuit की सबसे छोटी रेजिस्टेंस से भी छोटी हो जाती है, और series combination में जो Equivalent रेजिस्टेंस होती है वो circuit की सबसे बड़ी रेजिस्टेंस से भी बड़ी होती है। अब यहाँ पे अगर मैं इसमें एग्जांपल ले लूँ, ये हमारे पास रेजिस्टेंस सपोज ये है फोर ओम का, ये भी रेजिस्टेंस है फोर ओम का, ये हम सिक्स ले लेते हैं, ये रेजिस्टेंस सिक्स का है, ये भी सिक्स का है, ये भी हमारे पास सिक्स ओम। हमने तीनों ब्रांचेज में Equivalent रेजिस्टेंस रख दिए। अगर तीनों ब्रांचेज में रेजिस्टेंस Equivalent होगी फिर तीनों ब्रांचेज में Current इक्वली डिवाइड होगा। अगर मैं इसका Equivalent मालूम करूं, one over six plus one over six plus one over six, equivalent कितना आ जाएगा, one plus one plus one, three by six. इसको आप इन्वर्ट कर दें, इन्वर्शन से सिक्स बाई थ्री क्या आ जाएगा, टू ओम। अब circuit की जो टोटल Equivalent रेजिस्टेंस है वो टू ओम की है। हम कहते हैं यहाँ पे हमने ट्वेंटी फोर वोल्ट की बैटरी लगा दी, तमाम कंपोनेंट्स के अक्रॉस पोटेंशियल सेम है, Current किसके इक्वल आएगा, जो टोटल Current है this is equal to total voltage divided by equivalent resistance, twenty four divided by two is equal to twelve ampere का टोटल Current. अगर मैं ब्रांचेस से डिवाइड करके देखूं, I one is equal to voltage over R one, इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है ट्वेंटी फोर, आर वन है सिक्स, फोर एम्पेयर एक ब्रांच से गुजरता है। अगर मैं आई टू को देखूं, V over R two, twenty four over six is equal to four ampere दूसरी ब्रांच से गुजरता है। अगर मैं I three को देखूं, voltage over R three, twenty four over six is equal to four ampere. तो ये टोटल जो Current होता है, ये Current टोटल Current ट्वेल्व था, हर ब्रांच में से four ampere, four ampere, four ampere ये Current गुजरता है। यहाँ से वही फोर आपस में ऐड होके यहाँ पे फिर ट्वेल्व बनेगा। टोटल Current कितना फ्लो कर रहा है वो ट्वेल्व एम्पेयर यहाँ से वो इधर फ्लो करता है। अगर मैं total power supplied by the battery देखूं तो power supplied is equal to P is equal to V I, P is equal to potential difference है ट्वेंटी फोर, Current है ट्वेल्व, इससे मल्टीप्लाई करें तो क्या आ जाएगा ये 288 watt. This is the power supplied by the battery. अगर हम power dissipated across each component देखें, P1 is equal to I square R, I square R one, I square है हर कम, इससे Current भी 4 एम्पेयर, इससे भी Current 4 एम्पेयर, इस कंपोनेंट से भी Current 4 एम्पेयर। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 4 का स्क्वायर इंटू आर वन है 6, दिस इज इक्वल टू 4 का स्क्वायर आ जाएगा 16 multiplied by nine, six is equal to 96 watt. ये पी वन है। अब पी टू भी हमारे पास 96 होगा क्योंकि सेम Current फ्लो कर रहा है, रेजिस्टेंस भी वही 6 ओम है, इसमें से भी वही 4 एम्पियर Current गुजरता है, रेजिस्टेंस भी वही 6 ओम है। तो अगर हम 96 प्लस 96 प्लस 96 करें तो रिजल्ट वही हमारे पास 288 वाट आ जाएगा। यानी power supplied by the battery is exactly equal to power dissipated in the external circuit. यूँ हम किसी एक कंपोनेंट के अक्रॉस भी, इसके अक्रॉस कितनी power dissipation है, इसके, इसमें से कितना Current गुजरेगा, इसके अक्रॉस कितनी power dissipation है, इसके अक्रॉस कितनी power dissipation है। अब यहाँ पे वोल्टेज डिवाइड होती है, series में वोल्टेज डिवाइड होती जाती है, Current सेम होता है। Parallel के केस में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, जो Current होता है वो यहाँ से ब्रांचेज में से डिवाइड होता है। जहाँ भी Current की ब्रांचेज बनती हैं वहीं हम कह देते हैं कि circuit वहाँ पे क्या हो रहा है, वो Parallel हो रहा है। तो ये हमारा आज का टॉपिक था। इसमें हमने हर कंपोनेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस को देखा, हर कंपोनेंट से गुजरने वाले Current को स्टडी किया और हर कंपोनेंट के अक्रॉस हमने power dissipation को स्टडी किया। और हम इलेक्ट्रिकल circuits में यही तीन ही मेन हमारे पास वेरिएबल्स होते हैं। किसी circuit के पैरामीटर है, Current क्या है, वोल्टेज क्या है, पावर क्या है। तो आप इन चीज़ों को बार-बार प्रैक्टिस करें, मुख्तलिफ क्वेश्चंस में इसको अप्लाई करें, इससे आपका सब्जेक्ट भी बेहतर होगा। कहीं कोई प्रॉब्लम आता है, you are always welcome. Thank you so much.